Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो शेयर किया था जिसमें यह बताया था कि यूनिवर्सिटी की फाइनल ईयर की exam postponed और कैंसिल को लेकर Supreme court में केस फाइल हुआ था और Supreme court ने UGC से जवाब मांगा था। तो UGC ने Supreme court में जवाब पेश किया है कि देश भर के छात्रों के शैक्षणिक भविष्य को बचाने के लिए ऐसा किया गया है। मामला ये था कि September में exam postponed को लेकर स्टूडेंट ने Supreme court में केस फाइल किया था। सुनवाई के दौरान छात्रों के वकील का कहना था कि बहुत सी यूनिवर्सिटियों के पास ऑनलाइन एग्जाम कंडक्ट करवाने की सुविधा नहीं है, तो इस के जवाब में कोर्ट ने कहा कि ऑफलाइन सुविधा देने की भी तो बात कही जा रही है। जब वकील द्वारा यह कहा गया कि ऑफलाइन में बीमारी का, तो कोर्ट ने कहा कि ये तो छात्रों के हित में नजर आता है। साथ ही कोर्ट ने सभी स्टूडेंट को एक हिदायत भी दी है कि छात्रों को अपने पढ़ाई जारी रखनी चाहिए, कोई भी छात्र इस धारणा में नहीं रहे कि यह मामला Supreme court में है इसलिए Supreme court ने एग्जाम पर रोक लगा दी है, ऐसा कोई भी स्टूडेंट नहीं सोचे। इसके बारे में फैसला 10 अगस्त 2020 को होगा। तो दोस्तों, वीडियो के अंत में सारांश यही निकलता है कि exam postponed होने के चांसेज बिल्कुल ही कम हैं। Supreme court की एग्जाम सही समय पर करवाने का फैसला देने के मूड में है Supreme court भी। तो आपको स्टडी कंटिन्यू रखनी है, अपने स्टडी कंटिन्यू रखें। 10 अगस्त को इसके बारे में जो भी फैसला आएगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन अवश्य प्रेस करें, क्योंकि हम कम समय पर सॉलिड इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं। आपसे फिर मिलेंगे नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।